हमारा ये जो शरीर है ये कभी भी कुछ भी खा लेने के लिए नहीं है तो बागवट्टी जी कहते हैं कि जब जठर में अगनी सबसे ज़्यादा तीवर हो उसी समय भोजन करें तो आपका खाया हुआ एक-एक अन्न का हिस्सा पाचन में जाएगा और रस में बदलेगा और रस में से मास मज्जा रखते वीरे मल मूत्र मेद और आपकी अस्तियां इनका विकास होगा तो कभी भी कुछ न खाएं ये पद्धिती भारत की नहीं है ये यूरोप की है यूरोप में डॉक्टर्स हैं वो हमेशा कहते हैं कि छोड़ा थोड़ा खाते रहो कभी भी खाते रहो हमारे ये नहीं है तो आपको दोनों का अंतर समझाना चाहता हूँ बागवट जी कहते हैं कि खाना खाने का समय निर्धारित करें और समय निर्धारित होगा उस से जब आपके पेट में अगनी की प्रभलता हो जठर अगनी की प्रभलता हो बागवट जी ने इस पर बहुत रिसर्च किया और वो कहते हैं कि डेड़ दो साल के रिसर्च के बाद उनको पता चला कि जठर अगनी कौन से समय सबसे ज़्यादा तीवर होती है तो वो कहते हैं कि जब सूरिका उद्य होता है तो सूरिके उद्य होने से लगभग धाई घंटे तक जठर अगनी सबसे ज़्यादा तीवर होती है तो बागबटी जी कहते हैं कि इस समय सबसे ज़्यादा भोजन करें, वो तो एक जगए यहां तक कह देते हैं, कि आप अगर संभव हो, तो साड़े नौ बजे के अंदर ही लंच करें, माने ब्रेकफास्ट गायव, वो यह कहते हैं कि सुबह साड़े नौ बजे तक अगर आप के शरीर के लिए उप्योगी होगा, बागबटी जी ने एक और रिसेर्च किया था, कि शरीर के जो अलग-अलग अंग हैं, जैसे हिर्दय है, और जैसे जठर है, जैसे kiddy है, जैसे liver है, इनके काम करने का अलग-अलग समय है, जठर अगनी के काम करने का सबसे अच्शा समय है साथ से साड़ेनो सूर्योदै से ढाई गंटे तक फिर इसी तरह से हिर्दै हिर्दै के काम करने का समय है सबसे जादा ब्रह्मु महूरत से नगा यह गंटे पहले ब्रह्म महूरत आप समझें चार साड़े चार तो दो सवा दो बजे डेड़ बजे से लेकर चार बजे के बीच में हर्ट सबसे जादा सक्रिय होता है और सबसे ज़्यादा heart attack उसी समय में आते हैं किसी भी डॉक्टर से पूछ के देख लिए इसलिए 99% heart attack early mornings में ही होते हैं इसी तरह हमारा liver है, इसी तरह kidney है हर शरीर के अंग का, काम करने का एक निश्चित समय है प्रकरती ने तै किया है, उसको भगवान ने तै किया है तो आपका जठर अगनी है, ये सबसे अच्छा साथ से साड़े नो तो आप भरपेट खाना खाईए हैवियर से हैवियर होना चाहिए, बारी से बारी जितना खाते हैं, ज़्यादा भी खा लीजे, कोई फरक नी पड़ सुबह के नाश्टे में भरपेट खाईए फिर वो कहते हैं, दुपहर का भोजन अगर आप कर रहे हैं तो इसको थोड़ा कम करिए नाश्टे से अब सीदे से मैं कहता हूँ, अगर आप सवेरे छे रोटी खाते हैं तो दुपहर को चार ले लीजे और शाम को दो ले लीजे तो बागवट जी कहते हैं कि सब कुछ सवेरे खाओ आपको जो ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में मैं आपको एक वाक्य में कहता हूँ, जो चीज सबसे ज़्यादा पसंद है वो सुबह खाओ आपकी जीव स्वाद के लिए मचल रही है रजगुल्ला पसंद है तो सुबह खाओ रबड़ी खानी है तो पसंद है तो सुबह खाओ जले भी खानी है तो सुबह खाओ, इमरती खानी है तो सुबह खाओ, अगर आपको आलू का पराठा खाना है, या गोवी का पराठा खाना है, जो भोजन आपको सबसे ज़्यादा पसंद है, वो सुबह खाओ, पेट भर के खाओ, पेट की संतुष्टी हुई, मन की भी है मन को आज की भाषा में डॉक्तर्स लोग जो गिनते हैं यह नहीं लेकिन उन्होंके जो पीनियल ग्लेंड के बारे में है यह जो पीनियल ग्लेंड यह इना इस में सरो बहुत सारा रस निकलता है जिनको हम हार्मोंस कह सकते हैं कुछ एंज़ाइं से यह संतुष्टि के आपकी सबसे ज़्यादा सक्रिय है तो जो भी रस और एंजाइम चाहिए शरीर को नियमित रूप से समान अंतर पे निकलते रहते हैं और जो भोजन से तरपती नहीं है तो गड़वड होती है पीनियल ग्लेंड और पीनियल ग्लेंड की गड़वड़ी पूरे शरीर में पसर जाती है और आपको तरह तरह के रोगों का शिकार बना दे अगर आप तरपत भोजन नहीं कर पा रहे हैं तो निश्चित रूप से दस बारे साल के बाद आपको मानसिक कलेश होगा और रोग होंगे मानसिक रोग बहुत खराब है आप सीजोफ्रेनिया के शिकार हो सकते हैं डिपरेशन के शिकार हो सकते हैं आपको कई ऐसी गंबीर बिमारी होसकती हैं बागबटी जी कहते हैं कि आप भोजन करते हुए अगर संतुष्ट नहीं है तो 27 तरह की बिमारी हों से ग्रसित होसकते अब मैंने ये बागबटे जी के सूत्र को चारों तरफ देखना शुरू किया तो मुझे पता चला कि मनुष्य को छोड़कर जीव जगत का हर प्राणी इस सूत्र का पालन कर रहा है क्योंकि मनुष्य को मैं मूर्ख मानता हूँ हाला कि मनुष्य अपने को होशयार समझता है लेकिन मनुष्य से ज़्यादा होशयार ये जीव जगत के प्राणी है आप चुडिया को देखो चुडिया कितने भी तरह की चुडिया सवेरे सूरज उगते ही उसका खाना शुरू हो जाता है खूब जम के खाती है तो ये सारे जानवर, सारे जीव जन्तु आप साप को देखो, बिच्छु को देखो, कीडी को देखो, चीटी को देखो, चींटे को देखो सब जानवर, सब जीव जन्तु जो हमारी आँखों से दिखते हैं, जो नहीं भी दिखते हैं ये सब का भोजन करने का समय सबेरे सूरियोदे का ही है सूरियोदे के साथ ही ये सब भोजन करते हैं इसलिए ये हमसे जादा स्वस्त रहते और पेट भर गया उसके चार घंटे के बाद ही पानी पीती है दुपेर को ही पानी पीती मैंने आपको कई बार ये कहा है आप उसको हस देते हैं किसी भी चुलिया को डाइबिटीज नहीं होता किसी भी बंदर को हर्ट अटेक नहीं आता बंदर तो आपके नजदीक है न शरीर रचना में बस बंदर और आप में एकी अंतर है कि उसको पूछे आपको नहीं है बाकी सब कुछ है कि ये आपका हिरदय बंदर का हिरदय आपका लीवर बंदर का लीवर आपकी किड्नी बंदर की किड्नी सब कुछ समान है मा का गरभाश है बंदरिया का गरभाश है सब समान है मेरे एक बहुत अच्छे मित्र है डॉक्टर अबींदरनाथ शानबाग करनाटक में एक उडुपी नाम की जगए है वहां रहते हैं बहुत बड़े प्रोफेसर है मेडिकल कॉलेज में काम करते है उन्होंने एक बड़ा गहरा रिसर्च किया उन्होंने कहा कि मैंने जिंदजी भर्माने पंदरे सोले साल उन्होंने एक रिसर्च किया कि बंदर को बीमार बनाओ क्योंकि उन्होंने बहुत सारे वहग्यानिकों से यह सुन रखाए कि बंदर बीमार नहीं होता और बीमार होगा तो मरेगा ही जीवित नहीं रहेगा वो कहते हैं कि मैं 15 साल असफल रहा बंदर को कुछ नहीं हो सकता वो कहते हैं कि मैंने बहुत कोशिश किया कि उसके बलड का कॉलेस्टरॉल बढ़ा दू बढ़ता ही नहीं तब उन्होंने एक दिन रहस्य की बात बताई वो आपको भी मैं बता देता हूं कि बंदर का जो बलड है ना उसका आरेच फैक्टर दुनिया में सबसे आदर्श है और आपका आरेच फैक्टर जब नापता है ना कोई डॉक्टर तो बंदर से ही कंपेर करता है वो बताता नहीं आपको ये अलग बात है तो वो प्रोफेसर साब कहते हैं यार ये सब एक ही चक्कर है कि बंदर सबेरे ही सबेरे भर पेट खाता है जो आदमी नहीं खा पाता तो वो प्रोफेसर रवीद रनाश शानबाग ने कुछ अपने मरीजों को कहा कि देखो बंदर की तरह से खाओ माने सुबे सुबे भर पेट खाओ कि जब से उन्होंने सुबे भर पेट खाना शुरू किया किसी की डाइबिटीज माने शुगर कम हो गई किसी का कॉलेस्टरॉल कम हो गया किसी के घुटने का दर्द कम हो गया किसी के कमर का दर्द कम हो गया किसी का कुछ किसी का कुछ गैस बनना बंद हो गई, पेट में जलन होना बंद हो गई, नीद अच्छी आने लगी, वगएरा वगएरा, तो समय मैंने आपको बता दिया, सूरज होगा और धाई गंटे तक, मैंने साड़े नौ बजे तक, जादा से जादा दस बजे तक आपका भोजन हो जाना चाहिए, और ये भोजन तभी होगा, जब आप नाश्टा बंद करेंगे, ये नाश्टा हिंदुस्तानी चीज नहीं है, ये अंग्रेजों की है, और आप जानते हैं हमारे यां चक्कर क्या चल गया है, नाश्टा थोड़ा कम करेंगे, लंच थोड़ा ज़ सवा सत्यानाश, एक दम उल्टा, भागवट्टी जी कहते हैं कि नाश्टा सबसे ज़्यादा करो, लंच उससे कुछ कम करो, डिनर सबसे कम करो, ये अंग्रेज और अमरीकियों के लिए नाश्टा कम है, कारण पता है, वो लोग नाश्टा हलका ही करें, तो उनके लिए कारण उसका एक ही है, कि अंग्रेजों के देश में सूरे नहीं निकलता, साल में आठाट महिने तक सूरज के दर्शन नहीं होते, और ये जो जटर अग्नी है न, ये सूरज के साथ सीधे संबंदित है, जैसे जैसे सूरे तीवर होगा, अग्नी तीवर होगी, जैसे जैसे स सूर्य कम होगा अगनी भी कम होगे तो वो नाश्टा हैवी नहीं कर सकते करेंगे तो उनको तकलीफ हो जाए इसलिए मैंने सबसे पहले दिन जो सूत्र बोला था अपनी आबो हवा अपना परियावरन अपना वातावरन अपनी तासीर इसको ध्यान में रखकर ही चले तो आप के देश की जो आबो हवा और तासीर है वो ये कि हर दिन सूरज निकलता है सुबह निश्चित रूप से निकलता है अगले दिन भी निकलेगा करोणों साल से निकल रहा है अगले करोणों साल तक निकलेगा इसलिए भारत में every morning is good morning यूरोप वाले तरस्ते हैं good morning के लिए अ यूग है तो हम good morning में क्यों फसे हुए हैं तो good morning से निकलिए नमस्ते में आईए नमस्कार में आईए वड़कम में आईए ये good morning आपके लिए काम की चीज नहीं है और ये good morning जुड़ी हुई है आपके पेट से फीक है फिर आप इसमें तरक और कुतरक मत करिए जी हमको दु दुरुस्त होने के लिए बागवट जी कहना है कि भाई इसको समाल लो तो दुनियादारी समलती है और ये गया तो दुनियादारी समाल के करेंगे क्या मालीजे पेट ठीक नहीं है स्वास्त ठीक नहीं है आपने 10,000 करोड कमा लिया क्या करेंगे डॉक्टर को ही देंगे न तो डॉक्टर को देने से अच्छा किसी गोशाला वाले को दे दीजे पेट दुरस्त कर लीजे तो पेट आपका है तो दुनिया आपकी है माने आप बाहर निकलें घर के तो छक कर खाना खाके निकलें भोजन करके ही निकलें जठर अगनी सुबह सुबह बहुत तीवर होगी और शाम को जब सूर्यस्त होने जा रहा है तब भी तीवर होगी बहुत तीवर होगी तो कहते हैं शाम का खाना सूरज के रहते रहते खालो सूरज डूबा तो अगनी भी डूबी तो वैसे तो जेन दर्शन में का है रात्री भोजन निशेद है बागवटी जी भी यही कहते है तरीका अलग है बस आप हिंसा के लिए कहते हैं वो स्वास्ते के लिए कहते है वो ये कहते हैं, शाम का खाना तो सूरज डूबने के बाद दुनिया में कोई नहीं खाता, गाए को खिला के देख लो, भैस भी नहीं खाती, बकरी भी नहीं खाएगी, बकरा, गदे को खिला के देख लो, खाता नहीं, हाँ बिल्कुल नहीं खाता, आप खाते हैं, तो आप पहले तो बागवट्टी जी ने उसका कैलकुलेशन दिया, 40 मिनट पहले, 6 बज़े डूब रा है तो 5 बज़ के 20 मिनट तक, फिर कहेंगे जी रात को क्या, तो रात के लिए बागवट्टी जी कहते हैं कि एक ही चीज है, जिसमें सबसे अच्छा उन्होंने दूद कहा है, हमा मंगा लीजे, दुकान में डबबा आ सकता है, हाँ, डबबा आने में कोई तकलीफ नहीं है, दुकान में आप 6 बज़े बैठें, डबबा आपका आ सकता है, और मैं आपको हाथ जोड़ कर कह रहा हूँ, आप में से कोई भी डाइबिटिक पेशन्ट है, कोई भी मेरा पहले से कम हो रहा है, ट्राइगलिस राइट चेक कर लीजे और इस सूत्र को शुरू कर दीजे, तीन महीने बाद फिर चेक करा लीजे, पहले से कम होगा, VLDL, LDL आज चेक कर लीजे, तीन महीने बाद फिर चेक करा लीजे, बहुत तेजी से घटेगा, HDL आज चेक करा पहने में बहुत मदद करेगा